पशुओं को तेज़ बुखार, Pneumonia, नाक से पानी आना, कई बार पशुओं को खांसी आना, इस तरह की दिक्कतें पशु में अब सबसे ज़्यादातर देखने को मिलती हैं और उसकी वजह से कई बार पशुओं को चक्कर आ जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार पशु गिर भी जाते हैं और साथ में पशु खाना पीना नहीं करना, जुगाली नहीं करना, इस तरह की दिक्कतें अब फील्ड के अंदर पशु में देखने को मिल रही हैं। तो इस तरह की यदि दिक्कत जब देखने को मिले तो आपको किस तरह का ट्रीटमेंट अपने पशुओं में करवाना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर आपको मैं डिटेल से बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप किस तरह का ट्रीटमेंट करके यानी वेटरनरी ट्रीटमेंट करके और साथ में आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर उसे साथ में क्या देंगे जिससे कि आपको बेटर रिजल्ट मिले। वीडियो लंबी ज़रूर होगी लेकिन इसकी में देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है तो देख लेना चाहिए कई बार पशु में वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है या कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी पशु में हो सकता है, जिसकी वजह से पशुओं का टेम्परेचर बढ़ जाता है और पशुओं को सांस लेने में तकलीफ आती है। और कई बार पशु मुंह फाड़ करके थोड़ा सांस लेता है, कई बार सांस में घर घर की आवाज़ आती है। तो इस तरह की Pneumonia के सिम्टम्स भी पशु में अब देखने को मिलते हैं और उसकी वजह से पशु क्या करता है कि खाना पीना नहीं करता। और सिम्टम्स जो मैंने आपको बताया इस तरह के साथ में Pashuon ke naak se paani आ, आता रहता है, Discharge आता रहता है, मटमेला सा भी आ सकता है। तो इस तरह की दिक्कतें यदि पशु में देखें, कई बार तो इस तरह की दिक्कत है कि पशुओं में खांसना धांसना भी स्टार्ट हो जाता है। इस तरह की दिक्कतें यदि पशु में हैं तो आपको किस तरह का ट्रीटमेंट करना चाहिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ वह वेटरनेरियन के द्वारा, आपके पास कोई भी यदि वेटरनेरियन है उनके द्वारा आप ये ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस तरह की यदि दिक्कत पशु में हो जाती है तो इसके लिए आपको सबसे पहले, क्योंकि नाक से पानी आ रहा है और सांस लेने में तकलीफ आ रही है, खांसी आ रही है, तो सबसे पहले आपको एक तो क्लोरफेनिरामाइन मेलेट यानी सीपीएम का इंजेक्शन उस पशु को ज़रूर लगवा लेना चाहिए। जिस तरह से हम प्रयोग करते हैं कैडिस्टिन, जिसके जो जेनिस का आता है, जिसके अंदर साल्ट आता है क्लोरफेनिरामाइन मेलेट, ये इंजेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस तरह के केस में। ये यदि आपकी जो गाय भैंस हैं उनमें इसकी डोज होती है 10 एम एल से लेकर के 15 एम एल इंट्रामस्कुलर, ये इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर पशुओं को लगाया जाता है यदि पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है तो। और साथ में जो मीडियम साइज़ के कटिया पर हैं उनमें 7 से 8 एम एल, और जैसे और भी छोटे हैं भेड़ बकरियों में दिक्कत हो जाए तो 2 से 3 एम एल या 5 एम एल के लगभग इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है।
ये इंजेक्शन तो लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इनके साथ साथ पशु में एक इस तरह का इंजेक्शन ज़रूर लगाना है जो कि मल्टीविटामिन्स हो, जो कि पशुओं के लिए थोड़ा सेफ रहे, ज़्यादा पशु में दिक्कत न करे और पशुओं को एनर्जी प्रदान करे। कहने का मतलब है कि पशुओं को एनर्जी दे, तो इसके लिए भी आपको उस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में ज़रूर करवाना चाहिए। जो इंजेक्शन आता है जिसके अंदर मिकोबालामिन साल्ट का इंजेक्शन आता है, जिस तरह से मैनकाइंड का आता है न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन, ये न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन उन पशुओं में इस तरह की यदि स्थिति हो जाती है, इस तरह के केस में प्रयोग करना चाहिए। चाहे आपका पशु का टेम्परेचर बढ़ा हो, कोई दिक्कत नहीं करता, बट आपको अच्छा रिजल्ट देता है, पशुओं को कमजोरी से उबारता है, पशु को जल्दी रिलीफ देता है। कहने का मतलब है कि पशुओं को जल्दी रिकवरी लेने के लिए आप जो मैनकाइंड का न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन आता है, उस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। इस इंजेक्शन की डोज होती है बड़े पशुओं में 10 एम एल से लेकर के 20 एम एल इंट्रामस्कुलर भी इस इंजेक्शन को लगवाया जा सकता है और इंट्रावेनस भी इंजेक्शन को। जिन पशुओं का बॉडी वेट बहुत ज़्यादा रहता है, पाँच छः सौ के जी है, तो 20 एम एल लगाएं, या 300 के लगभग है तो उन्हें आप 10 एम एल आप इस इंजेक्शन का प्रयोग ज़रूर करवा लें। या जिन भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत है तो 3 एम एल आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। इस तरह के केस के अंदर सबसे अच्छा रिजल्ट पशुओं में देखने को मिलता है। नहीं आपको कोई इस तरह की टेंशन रहती है कि पशुओं का टेम्परेचर हाई है तो इस इंजेक्शन को लगा दिया था कोई साइड इफेक्ट होगा, साइड इफेक्ट ना के बराबर है, बट रिजल्ट आपको अलग ही देखने को मिलेगा। अब क्या करना है कि आप इनके साथ सबसे ज़्यादा मेन ज़रूरी है एंटीबायोटिक इंजेक्शन, वो भी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक इंजेक्शन जो कि gram positive and gram negative दोनों बैक्टीरियों पर काम करे, किल करने का काम करे, तो उस तरह की एंटीबायोटिक वह भी आप यदि लॉन्ग एक्टिव एंटीबायोटिक यदि प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है इस तरह के इसमें, क्योंकि पशुओं में रेस्पिरेटरी भी है, टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ है, तो इस तरह की दिक्कत के लिए आप जो आती है बायरोसिन वन शॉट, एलेनको का बायरोसिन वन शॉट जिसके अंदर साल्ट है एनरोफ्लोक्सासिन, लॉन्ग एक्टिव एंटीबायोटिक आती है। ये इंजेक्शन जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है तो इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में ज़रूर करवाना चाहिए अपने वेटरनरी। देखो मैं जो भी ये एंटीबायोटिक या अदर जो भी इंजेक्शन बता रहे हैं ये सभी के सभी आपका वेटरनरियन आपके पशुओं को लगाता है। तो ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन है अपने वेटरनरियन के द्वारा लगाएं। इसकी डोज होती है एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट। जिन पशुओं का वजन चार सौ के जी है तो उसे आप बीस एम एल इस इंजेक्शन को सिर्फ और सिर्फ सबकट, यदि आप ये बायरोसिन वन शॉट लगा रहे हैं तो इसको सबकट इंजेक्शन लगवाना, यानी ये त्वचा में लगता है। जिस तरह से सुअर के अंदर इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो इस इंजेक्शन को इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। ये इंजेक्शन लगभग बहत्तर घंटे तक पशु में काम करता है। तो आप ऐसा नहीं है कि इस इंजेक्शन को आज लगा दिया तो फिर कल परसों, ये लगातार आपको नहीं लगा सकते। इस एंटीबायोटिक को एक बार लगाने के बाद में तीन दिन तक असर रहता है। तो आपको अच्छी तरह समझ गए होंगे कि इंजेक्शन पशुओं में एंटीबायोटिक बहुत ज़रूरी है इस तरह के केस में। ये पशु में किसी भी तरह के जो जितने मैंने बताए हैं इस तरह के केस को बहुत ही जल्दी सोल्व कर देता है एंटीबायोटिक। आने के लिए बहुत इस तरह की एंटीबायोटिक होती है, लेकिन इसका बेस्ट रिजल्ट इस तरह के केस में बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। अब ये इंजेक्शन इसमें क्या होता है कि पशु को एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक होना चाहिए जो पशु का टेम्परेचर को कंट्रोल कर सके और पशु के लिए सेफ ही रहे। तो इसके लिए आप कोई भी जिस प्रकार से यदि पशु प्रेग्नेंट नहीं है तो निमोसलाइड एंड पैरासीटामोल इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। वह भी बड़े पशु में 20 एम एल, मीडियम में 10 एम एल, भेड़ बकरियों में 2 से 3 एम एल इंट्रामस्कुलर लगाया जा सकता है। या जो पशु प्रेग्नेंट है तो उसके लिए आप जिस प्रकार से फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन साल्ट का इंजेक्शन है, जिस प्रकार से ये है एलएमबी का है, इसी तरह से बहुत इस तरह के इंजेक्शन के बारे में आपको एक अलग से वीडियो भी बना के दूंगा। मेग्लोजासिक आता है जो कि या फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन का जो इंजेक्शन आता है, जिस प्रकार से मेग्लूडाइन आता है, उस तरह के इंजेक्शन का भी प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। जिन पशुओं का बॉडी वेट 400 केजी है तो उसे 20 एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है, जो कि प्रेग्नेंट पशुओं के लिए भी सेफ रहता है। कहने का मतलब ये 3-4 इंजेक्शन है, ये आप अपने वेटरनेरियन से ज़रूर लगवाने हैं। एंटीबायोटिक आपको एक बार लगवानी है। अदर जो इंजेक्शन है जिस तरह से आपको Neurokind plus injection, CPM injection और फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन या प्रेग्नेंट नहीं है तो निमोसलाइड पैरासीटामोल आप दूसरा दिन भी आप उस पशु को लगवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन साथ में आपको कुछ इस तरह की लाइव जो पाउडर है वह साथ में दे ताकि पशु की में माइक्रोफ्लोरा की संख्या बढ़े और पशु को भूख लगे। इसके लिए आप जो लेटिफर पाउडर आता है इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप अदर पाउडर का प्रयोग करने की जरूरत नहीं है। ये 10 ग्राम का एक पाउच आता है, इस पाउच को आप पानी में घोल करके उस पशु को एक पाउच सुबह और एक पाउच शाम लगातार 2 से 3 दिन ये पाउच भी उस पशु को साथ में देते रहें ताकि पशु जल्दी कमजोरी से उभर जाए और बीमारी से भी जल्दी उभर जाए। तो ये ट्रीटमेंट है, ये पशुओं के लिए सेफ भी रहता है और पशुओं को जल्दी रिकवरी भी देता है। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। साथ में यदि निमोनिया अदर है दिक्कत है तो पशुओं को खुली जगह रखें, ये इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है। और जो पशु नज़दीक है उनको दूरी बना करके रखें, इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। यह और पशु को अच्छा आहार देते रहें, अच्छा शुद्ध दाना मिश्रण देते रहें ताकि पशु बार बार इस तरह की दिक्कतों का सामना न करना पड़े। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की वीडियो आपको नॉलेज भरी इस चैनल ऐसे मिलते रहेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।